मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practicing obstetric and gynaecology more than twenty years. Usually हमारे मन में एक प्रश्न रहता है, सेक्स के बाद हम तुरंत Urine pass करने चले गए तो हमारी Conceive होने के chances कम हो जाएंगे। जी हाँ, हम बेबी के लिए भी Conceive कर रहे हैं और ये हमारी फेज़ है कि हम बेबी चाहते हैं लेकिन बेबी Conceive नहीं हो रहा है, तो तरह तरह की बातें हमें डराने लगती है। और उसमें से सबसे पहली बात यह है कि सेक्स के बाद मैं वॉशरूम चली गई और Urine pass कर दिया तो क्या मेरे Conceive होने में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। तो पहले हम जानेंगे हम Conceive कैसे होते हैं। Ovulation के दरमियान जब हम साथ में रहते हैं, intercourse होता है, तो हमारी Conceive होने के chances बढ़ जाते हैं। वैसे देखा जाए तो ovulation से पहले जो एक दो दिन हम साथ में रहते हैं, intercourse करते हैं, उससे भी Conceive होने की संभावना अच्छी रहती है। जब हम साथ में रहते हैं, हमारे Vagina में शुक्राणु यानी इसकी sprems deposit हो जाते हैं, तो ये सीमेन जो रहता है, ये सीमेन में sperms रहते हैं, सेमिनल fluid रहता है, थोड़े पस सेल्स रहते हैं, बैक्टीरियाज रहते हैं, तरह तरह के सिक्रीशंस रहती है, यानी कि प्रोस्टेटिक सिक्रीशंस रहती है, यानी कि ये सीमेन इन सारी चीज़ों से भरा हुआ रहता है। intercourse के बाद ये जो शुक्राणु रहते हैं, जिनकी motility अच्छी रहती है, मूवमेंट अच्छी रहती है, वो तुरंत cervical secretion यानी कि गर्भाशय के मुख में जो चिकनाहट रहती है उसे easily pass होके ऊपर uterus की तरफ चली जाती है और ये बचा हुआ fluid जो है वो 80 प्रतिषत fluid बाहर वैसे भी आ जाता है। इसीलिए सेक्स के बाद आप सिर्फ 5 मिनट लेटे रहोगे और उसके बाद तुरंत पेशाब के लिए जाओगे तो ये कंसेप्शन के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होता। इनफैक्ट intercourse के बाद आप जब पेशाब करने जाते हो, ये एक हेल्दी आदत है। और दूसरी बात यह है, Vagina के एकदम नज़दीक यानी कि हार्डली एक सेंटीमीटर की दूरी पे पेशाब का बाहरी आउटलेट रहता है, जिससे पेशाब बाहर आती है, जिसको हम यूरेथ्रा कहते हैं। जब intercourse होता है तो थर्स्ट के कारण, झटकों के कारण ये पेशाब की थैली पे दबाव डालता है या पेशाब की थैली पे दबाव आ जाता है और Urine pass करने का सेंसेशन बढ़ जाता है। इसीलिए intercourse के बाद 5 मिनट तक लेटे रहना Conceive करने के लिए काफ़ी होता है। उसके बाद आपको पेशाब करने जाना है, क्योंकि intercourse के दौरान या सीमेन में बैक्टीरियाज रहते हैं, पस सेल्स रहते हैं, प्यूबिक एरियाज में कुछ बैक्टीरियाज रहते हैं और अपनी पेशाब को ओपनिंग नज़दीक रहने से वो संक्रमित हो सकते हैं, इन्फेक्शन हो सकता है और uti के chances यानी कि urinary tract infection होने के chances बढ़ जाते हैं। इसीलिए मैं ज़रूर बताना चाहूँगी, आप Conceive करने की कोशिश कर रहे हो फिर भी Intercourse के बाद पाँच या दस मिनट में आप पेशाब करने आपको ज़रूर जाना है, आपको अच्छे से अपना पेरिनियल एरिया वॉश करना है और ये आपकी स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसके बारे में आपके कोई प्रश्न रहेंगे तो हमें ज़रूर लिखिए और हमारे ये pregnancy, infertility, IVF related video ज़रूर देखते रहिए। धन्यवाद।